Audio Jungle.
Subscribe करें b news को और बेल आइकन दबाएं।
देवरिया, केंद्र सरकार व प्रदेश सरकार रोजगार को बढ़ावा देने के लिए कई योजनाएं संचालित कर रही है। सरकार ने एक जनपद एक उत्पाद योजना में आवेदन करने वाले लाभार्थियों को उद्यम के लिए प्राथमिकता देने का निर्देश दिया है। सरकार द्वारा स्वरोजगार को बढ़ावा देने व अधिक से अधिक रोजगार सृजन करने के लिए प्रधानमंत्री मुद्रा योजना चला रही है। वित्तीय वर्ष 2018 से 19 के लिए जनपद को 7,490 लक्ष्य आवंटित किया गया है। इसका लाभ लेने के लिए तीन श्रेणी तय किए गए हैं। प्रथम श्रेणी में शिशु ऋण पचास हजार रुपये तक, द्वितीय श्रेणी में किशोर ऋण के अंतर्गत पचास हजार से पाँच लाख रुपए तक, तृतीय श्रेणी के तरुण ऋण के अंतर्गत पाँच से दस लाख तक ऋण प्राप्त किया जा सकता है। इसी तरह भारत सरकार की उद्योग स्थापना से संबंधित स्टैंडअप योजना के अंतर्गत वर्तमान वित्तीय वर्ष के लिए जनपद को नब्बे का लक्ष्य आवंटित किया गया है। इस योजना के अंतर्गत अनुसूचित जाति, जनजाति व महिला उद्यमियों को 10 लाख रुपए से एक करोड़ तक ऋण उपलब्ध कराया जाएगा। वहीं राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री युवा स्वरोजगार योजना के नाम से नई स्कीम शुरू की गई है। इसके अंतर्गत सेवा कार्य के लिए 10 लाख रुपए तक व विनिर्माण के लिए 25 लाख रुपए तक ऋण प्राप्त किया जा सकता है। इसके तहत अभ्यर्थियों की आयु 18 से 40 वर्ष तक की आयु के मध्य का होना चाहिए। न्यूनतम योग्यता हाई स्कूल उत्तीर्ण होना चाहिए। इसमें कुशलतापूर्वक उद्यम स्थापित करने पर सरकार की तरफ से 25 फीसद अनुदान का प्रावधान किया गया है। वित्तीय वर्ष 2018 से 19 के अंतर्गत जनपद को 150 के सापेक्ष 145.33 लाख का बजट प्राप्त हुआ है। इस बाबत सहायक आयुक्त उद्योग दिनेश कुमार चौरसिया ने बताया कि योजनाओं का लाभ पाने के लिए जिला उद्योग एवं उद्यम प्रोत्साहन केंद्र में आवेदन कर सकते हैं। यहां से संस्तुति के पश्चात बैंकों को आवेदन पत्र प्रेषित कर ऋण दिलाया जाएगा।